नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इक्कीस जनवरी रविवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। congress नेता राहुल गांधी ने शनिवार को कहा कि भारतीय जनता पार्टी तथा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ चाहते हैं कि देश के हर हिस्से में हिंदी का इस्तेमाल हो और पूरे हिंदुस्तान पर दिल्ली से ही शासन हो। गांधी ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने से पहले कहा कि देश के युवाओं को हर साल दो करोड़ नौकरियाँ देने का वादा पूरा करने में असफल रही भाजपा सरकार अब देश को दिल्ली से चलाना चाहती है और उसकी कोशिश है कि पूरे देश में हिंदी का प्रयोग हो। राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष vasudev devnani ने मिलावट को जघन्य अपराध बताते हुए मसाला उत्पादकों का आह्वान किया है कि वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शुद्ध से युद्ध अभियान के अनुसरण में मसालों की गुणवत्ता और शुद्धता पर सर्वाधिक ध्यान दें, क्योंकि ये सीधा जन स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। देवनानी शनिवार को जयपुर के राजस्थान इंटरनेशनल सेंटर में दो दिवसीय ग्यारहवां ग्लोबल स्पाइस समिट में मुख्य अतिथि के रूप में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि मसालों में मिलावट का कोई स्थान नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे बड़ा जघन्य अपराध और कोई नहीं हो सकता है। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने मानवीय मूल्यों की रक्षा करने में अधिवक्ताओं की अहम भूमिका बताते हुए कहा है कि उन्हें सेवा भाव के साथ पीड़ितों को समय पर न्याय दिलाने का कर्तव्य निभाने के साथ समाज हित में न्याय के लिए कार्य करना चाहिए। सीएम शर्मा शनिवार को दी बार एसोसिएशन जयपुर की नवनिर्वाचित कार्यकारिणी के शपथ ग्रहण समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि न्याय के मंदिर में सभी पक्षकारों को न्याय मिलना सुनिश्चित करने के साथ अनावश्यक देरी नहीं होनी चाहिए। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने राज्य की भारतीय जनता पार्टी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि यहां भी डबल इंजन की सरकार बनने के बाद भी अब तक कोई काम नहीं किया गया है। पायलट शनिवार को पत्रकार वार्ता में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि शुक्रवार को अभिभाषण में congress नेतृत्व को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की गई, लेकिन अब राजस्थान में भी डबल इंजन की सरकार बन चुकी है। जब केंद्र में भाजपा की सरकार बनी थी तब उन्होंने कई वादे किए थे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ और अब यहाँ भी कोई काम नहीं किया गया है। जयपुर नगर निगम ग्रेटर में काम करने वाले स्थायी सफाई कर्मचारियों के होनहार बच्चों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके लिए निगम प्रशासन ने कर्मचारियों से आवेदन मांगे हैं, जो 20 फरवरी तक भर कर जमा करवाने होंगे। निगम प्रशासन ने छात्रवृत्ति के लिए 20 लाख रुपए का बजट रखा है। हालाँकि कितने बच्चों को और कितनी कितनी राशि छात्रवृत्ति के तौर पर दी जाएगी, ये तो आवेदन की संख्या आने के बाद निर्धारित किया जाएगा। नगर निगम कमिश्नर रुक्मणी रियाड़ की ओर से जारी आदेशों में छात्रवृत्ति पाने के लिए वही छात्र पात्र होंगे जिसकी 2022-2023 शैक्षणिक सत्र में 10वीं या 12वीं क्लास में 70% या उससे अधिक अंक हों। डूंगरपुर में सोम माही और जाखम नदियों के त्रिवेणी संगम बेनेश्वर धाम पर 25 जनवरी पौष पूर्णिमा के दिन महापद यात्रा निकाली जाएगी। महंत अच्युतानंद महाराज के साथ ही राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और देश भर से आने वाले माओ भक्त पदयात्रा में शामिल होंगे। 24 जनवरी की शाम के समय आबू दर्रा घाट पर महाआरती का आयोजन होगा। पौष पूर्णिमा को लेकर हजारों माओ भक्त त्रिवेणी संगम में डुबकी लगाएँगे। एक महीने बाद 24 फरवरी को बेनेश्वर महाकुंभ भरेगा। पौष पूर्णिमा पर बेनेश्वर धाम पर होने वाली पदयात्रा को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है।
अयोध्या में विवादित ढांचे पर सबसे पहले राम नाम का ध्वज फहराने वाले राजसमंद के सियाणा गांव के कार सेवक राम सिंह चुंडावत अयोध्या पहुंच गए हैं। राम सिंह ने वीडियो संदेश में अपनी खुशी जाहिर करते हुए कहा कि आज उनका सपना पूरा हुआ और श्री रामलला दर्शन की मनोकामना पूरी हुई। चार भुजा के प्रमुख संत मौनी बाबा भी उनके साथ हैं। सियाणा गांव के इकहत्तर साल के राम सिंह पूर्व सैनिक है जो 1980 में सेना से रिटायर हुए। इसके बाद सियाणा गांव में निवास कर रहे थे। इसके बाद संतों के आह्वान पर वो अक्टूबर 1990 को अयोध्या में कार सेवा के लिए सियाणा गांव से रवाना हुए थे। जयपुर ग्रेटर नगर निगम में ग्यारह सौ नवासी करोड़ बयालीस लाख रुपए का बजट पारित किया गया है। उस पर गौर करें तो तीन सौ चौंतीस करोड़ पचास लाख रुपए तो वेतन भत्तों पर ही खर्च होंगे, यानी बजट का अट्ठाईस फीसदी हिस्सा तो अधिकारियों और कर्मचारियों के वेतन और भत्तों में ही चला जाएगा। वहीं विकास कार्य का जो खाका तैयार किया गया है उस पर गौर करें तो 504 करोड़ रुपए ग्रेटर के 150 वार्डों में खर्च होने का अनुमान है, यानी हर वार्ड के खाते में औसतन तीन करोड़ छत्तीस लाख रुपए की राशि आएगी। इनमें से सड़क व अन्य निर्माण व नाली के रखरखाव पर 105 करोड़ रुपए खर्च होंगे। वित्तीय वर्ष 2023-24 की तुलना में इस बार 78 करोड़ रुपए ज्यादा हैं। पिछले वित्तीय वर्ष में 426 करोड़ रुपए निर्धारित किए गए थे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए नई दिल्ली की ओर से आयोजित की जाने वाली जेईई मेन प्रवेश परीक्षा 24 जनवरी से शुरू होगी। जेईई मेन 2024 जनवरी के लिए 12 लाख से अधिक विद्यार्थियों ने पंजीयन किया है। इन सभी विद्यार्थियों और उनके अभिभावकों को एनटीए नई दिल्ली की ओर से जारी की जाने वाली स्टूडेंट एडवाइजरी और सब्जेक्ट स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस का इंतजार है। एजुकेशन एक्सपर्ट देव शर्मा का कहना है कि वर्ष 2023 के जनवरी और अप्रैल अटेम्प्ट में एडवाइजरी अंतिम समय में जारी की गई थी, जिसके चलते कई विद्यार्थियों को परेशानी हुई थी। 2024 में अंतिम समय में ही एडवाइजरी ही जारी किए जाने की संभावना है। ऐसे में विद्यार्थियों को इसकी जानकारी होना आवश्यक है, जिससे अंतिम समय पर जारी की जाने वाली एडवाइजरी को समझने में आसानी हो। जयपुर में अलग अलग दिशाओं और कोनों में स्थापित प्रभु राम के मंदिरों में प्रमुख है जयपुर स्थापना के समय छोटी चौपड़ स्थित सीताराम जी का मंदिर। करीब दो सौ छियानवे साल पुराने इस मंदिर को उस दौर में शहर के नगर सेठ रहे लूणकरण भिखारी दास नाटाणी ने विक्रम संवत सत्रह सौ चौरासी में बनवाया था। वास्तुशास्त्रीय ग्रंथों के अनुसार बयालीस सौ वर्ग गज जमीन पर भारतीय स्थापत्य कला के विशिष्ट शैली में बनवाए गए इस मंदिर के निर्माण पर तब करीब 300 सोने की मोहरें की लागत आई थी। करीब साढ़े पाँच वर्ष में बनकर तैयार हुए मंदिर में सीताराम जी के दो विग्रह चल अचल हैं। काले पत्थर से निर्मित विग्रह चल और अष्टधातु से निर्मित विग्रह अचल है। इस विग्रह में प्रभु राम चांदी का धनुष थामे हैं। राजस्थान को प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 35 सड़कों की स्वीकृति मिली है। भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय ने इस संबंध में स्वीकृति जारी की है। पीएमजीएसवाई थर्ड के तहत प्रदेश में दो सौ इक्यावन करोड़ अड़तीस लाख रुपए की लागत से तीन सौ चौरानवे पॉइंट पैंसठ किलोमीटर की पैंतीस सड़कें बनाने की स्वीकृति प्राप्त हुई है। उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने कहा कि पिछले दो वर्षों से ये स्वीकृति नहीं मिल रही थी, लेकिन मुख्यमंत्री bhajanlalsharma के नेतृत्व में सरकार के विशेष प्रयासों से ये स्वीकृति प्राप्त हुई है। इसके तहत डीडवाना, कुचामन, झुंझुनू और नागौर जिले में पैंतीस सड़कें बनाई जाएंगी। राजस्थान के कोटा का रहने वाला तेजस्वी बालक आर्यन सिंह ने अपने नाम एक खास उपलब्धि हासिल की है। उसका नाम देश के 19 बालक बालिकाओं में शामिल हुआ है, जिसे आगामी 22 जनवरी को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से नवाजा जाएगा। इस दौरान देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, pm narendramodi सहित महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी मौजूद रहेंगी। आनंद सिंह का इस पुरस्कार सूची में नाम आने के बाद उनके परिवार में उत्साह का माहौल है। ये पुरस्कार देश के उन प्रतिभाशाली बच्चों को दिया जाता है जो 18 वर्ष की कम उम्र से पहले असाधारण उपलब्धि हासिल करने में कामयाब होते हैं। अयोध्या में श्री ram mandir प्राण प्रतिष्ठा को लेकर कोटा के मंदिरों में तैयारी चल रही है। तीन दिवसीय रामोत्सव को मंदिरों में सजावट के धार्मिक आयोजन शुरू हो जाएंगे। राज्य सरकार ने भी प्रदेश के राजकीय व अराजकीय मंदिरों में सजावट, साफ सफाई और प्रसाद की व्यवस्था के लिए नगर निगम, नगर पालिकाओं को व्यवस्था करने के लिए 12 जनवरी को निर्देश जारी किए हैं। लेकिन निगम की ओर से व्यवस्था नहीं करने के विरोध में नगर निगम कोटा दक्षिण के नाराज पार्षदों ने शनिवार को महापौर राजीव अग्रवाल के घर धरना देकर मंदिरों पर राज्य सरकार के आदेशों की पालना करने की मांग की है। अयोध्या में 22 जनवरी को आयोजित होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव जयपुर ग्रेटर नगर निगम की ओर से रामोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। वहीं हेरिटेज नगर निगम की ओर से जागो जयपुर जगमग जयपुर अभियान आयोजित किया जा रहा है। ग्रेटर नगर निगम ग्रेटर की ओर से शनिवार को मुख्यमंत्री prem chand bairwa और मेयर डॉक्टर सौम्या गुर्जर ने मालवीय नगर जोन के वार्ड नंबर 134 में हनुमान मंदिर परिसर में साफ सफाई की। इस दौरान उन्होंने मंदिर में झाड़ू लगाई। उप मुख्यमंत्री prem chand bairwa ने सफाई कर्मचारियों से संवाद किया। उन्होंने बताया कि pm narendramodi ने आह्वान करते हुए स्वच्छता के लिए झाड़ू उठाई है एवं प्रत्येक व्यक्ति को स्वच्छता करने के लिए प्रेरित भी किया है। जोधपुर में स्वर सुधा संस्था और मेहरानगढ़ म्यूजियम ट्रस्ट की ओर से एक निजी होटल में शुक्रवार शाम सुर संगम कार्यक्रम हुआ। कार्यक्रम में अंबाला के सिंगर अभिजीत शर्मा और रामपुर सहसवान घराने की क्लासिकल सिंगर इंदु ठाकुर ने श्रोताओं को फिल्मी गीत सुनाए। अभिजीत और इंदु ने राग रागनियों की जानकारी भी दी। संस्था के प्रेसिडेंट चंद्रा बूब ने बताया कि श्रोताओं की फरमाइश पर इस बार क्लासिकल के साथ सेमी क्लासिकल म्यूजिक का प्रोग्राम रखा गया है। इसमें पुरानी फिल्मों के उन नगमों को शामिल किया जो क्लासिकल म्यूजिक के रागों पर आधारित थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।